हेलो, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बढ़िया है। सो, आज जो मैं recipe लेके आई हूँ वो हमारे गार्डन के मैंगोज़ से है। मैंने सोचा सीज़न ख़त्म हो उससे पहले एक अच्छी सी recipe mangoes के साथ आपको शेयर कर दूँ। सो, mangoes आपको चॉप करने हैं, कच्चे मैंगो लेने हैं आपको इसके लिए। फिर एक कढ़ाई लीजिए, उसमें तेल गरम करिए। आप कोई सा भी तेल यूज़ कर सकते हैं, मैंने नारियल का तेल लिया है। उसके बाद उसमें थोड़ी राई डालिए, मेक श्योर कि तेल अच्छे से गर्म हो फिर ही राई डालनी है। थोड़ी मेथी की सीड्स डालिए, एक चुटकी भर, उससे ज़्यादा नहीं। जब ये अच्छे से स्प्लैटर होने लगे तो आप इसके अंदर थोड़ी सी हींग डालेंगे, लगभग एक चम्मच जितनी, वन टीस्पून। फिर तीन चार सूखी लाल मिर्ची डाल दीजिए, उनको थोड़ी देर साथ में पकाइए और इसके अंदर आप आपके बाकी के चॉप्ड mangoes डाल दीजिए। अब ये है आपका बेसिक प्रिपरेशन, इसमें ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स नहीं लगने वाले, थोड़े से सिंपल मसाले लगेंगे इसके आगे, बाकी यही बेसिक है। अब इसमें एक करी पत्ता डाल दीजिए थोड़ा सा, ये आपकी चॉइस है, आपको नहीं डालना तो आप ना डालें, कोई बात नहीं। करी पत्ता डाल सकते हैं, थोड़ा सा नमक ताकि ये mangoes आपके सॉफ्ट हो जाए और जल्दी कुक हो जाए। और उसके साथ आप डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, हल्दी उसको थोड़ा और अच्छा सा कलर दे देगी। बस इसके साथ आपको इसे थोड़ी देर कुक करना है। और तीखा बनाने के लिए आप इसके अंदर डालेंगे चिली फ्लेक्स। चिली पाउडर से बहुत बेटर रहता है चिली फ्लेक्स डालना, because वो कलर चेंज नहीं करेगा उसका और साथ ही साथ उसको अच्छा सा तेज़ बना देगा। सो खट्टा मीठा और तेज़ होगा ये और बहुत ही टेस्टी बनती है ये चटनी। फिर इसके अंदर आपको डालना है ये मेल्टेड गुड़ या ग्रेटेड गुड़, जैसे भी आपके पास है। फिर आपको इसके साथ इसे अच्छे से बॉईल होने देना है। उस टाइम तक इसे बॉईल होने देना है जब तक मैंगो थोड़े से और ट्रांसपेरेंट जैसे ना हो जाए। सो बस इसे अच्छे से कुक होने दीजिए। गुड़ को वो एब्जॉर्ब करेगा, मैंगो सॉफ्ट होने लगेगा और ये बहुत ही टेस्टी चटनी बन जाती है। इजी है बनाना और इसको आप इजीली एक कांच के बर्तन में काफ़ी दो तीन दिन तक आराम से स्टोर कर सकते हैं। वैसे चलेगी नहीं उतने दिन तक क्योंकि सबको बहुत पसंद आती है। सो ज़रूर ट्राई करना।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।